इसराम स्पोर्ट्स अकेडमी में सभी मेरे भाईयों को राम राम तो मैं सबसे पहले बोलूँगा कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना क्यूंकि मैं आपके लिए लेकर आए हूँ एक नई अपडेट जो कि अभी आज कल फैली हुई है और फैली क सबसे पहले जब भी आप ग्राउंड पे जाते हो तो सबसे पहले अच्छे से वार्म अप करना है वार्म अप एक ऐसा रूटिन होता है रणिंग करने का क्योंकि रणिंग का सबसे पहला पार्ट वार्म अप भी होता है जिसमें आप अपनी बोली को स्टैचिंग करोगे चाहे आपके hand के joint हो या आपके legs के joint हो क्योंकि बच्चों की problem होती है कि उनको इंजरी बहुत जल्दी हो जाती है और physical वालों में सबसे बड़ी कमी यह होती है कि उनके पास टाइम होता नहीं है और फिर वो injured हो जाते हैं कि सिन में दर्द है यहां पर जरका गया है क्योंकि ज warm-up करो और दिन में खूब अच्छा सा पानी पिया करो डाइट अच्छी लो तो सबसे पहले आपको हर एक मसल के अच्छे से warm-up करना है आप देख सकते हो कि मैंने जो वीडियो बनाई है वो आप ही के लिए बनाई है कि आप जो बच्चों की problem होती है बहुत सारे बच्चे कैसे होते हैं कि बिचारे रह जाते हैं जिनका होना भी होता है वो भी रह जाते हैं क्योंकि उनको को गाइड नहीं कर पाता है तो मैंने सब आपके लिए बनाए यह जो वीडियो बनाई है अच्छे से warm-up आप कैसे कर सकते हो तो सबसे पहले खड़े भी जब running करने के बाद आपको अच्छे से warm-up करना है warm-up में आप अच्छे से movement करना जो भी मैंने बताए कि हर एक body part का जिससे कि आपकी muscle open हो जाए open होने से क्या है कि आप injury से बचे रहोगे और कहीं न कहीं आपकी muscles में speed भी आएगी जब आप injury रहोगे तो आप आसानी से ground पे भाग सकते हो या 12 feet high jump long jump थी और 4 feet high jump थी जो कि बच्चे clear कर चुके हैं देखो अभी जो exercise में बताने वाला हूं जो बच्चे कर रहे हैं अभी वीडियो के अंदर आप देख सकते हो तो यह exercise आपको अपने workout में add करनी है सबसे पहले ground पे जाने से पहले जाने के बाद ground पे जाने के बाद आप आपको सबसे पहले running करनी है उसके बाद अच्छे से joint warm करना है और जो यह warm up drill है जो exercise है आपको अपने workout में add करनी है यह running की best exercise है जो हर कोई चाहे कोई olympic athlete हो या आपका कोई running वाला जो भी आप physical की तयारी कर रहे हैं आप यह workout में अपने add कर सकते हैं क्योंकि यह वह best exercise है प long jump better होगी high jump better होगी और यह सारी activity ऐसी है जो आपको speed भी आपकी जो running speed है वो increase करेंगी आपके जो timing है उसको कम करेंगी तो अभी जो मैं कराने वाला हूँ वो चोटी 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 अभी यह वच्चे हाई नहीं कर रहें हाई नहीं से क्या होती है आपकी balancing आती है हाथ का मुमेंट तेज होता है पैर का मुमेंट तेज होता है तो हमारी academy ग्रेट नडा मैं तो मैं भाई हो सभी से request करूंगा कि चैनल को subscribe जरूर कर देना और चो करना है इससे आपकी muscle भी निठकेगी और आप speed से run भी कर सकते हो अपनी timing को best कर सकते हो और ऐसे मैंने workout कर आया फिर इनको बच्चों को 400 मिटर जिससे आपकी muscle और muscle endurance और speed increase होगी तो और बहुत सारी में वीडियो लेकर आता रहूंगा तब तक कि चैनल को subscribe